हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। Welcome back once again to your own channel. यहाँ हमारे चैनल पे मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेटिव और काम आने वाली चीजें बताते रहता हूँ। I hope आप लोगों ने मेरा last video about car mobile holder भी देखा होगा। अगर आप suction type mobile holder use करते हैं और वो नहीं काम कर रहा है तो एक सिंपल ट्रिक से आप उसे वापस रिपेयर कर सकते हैं। वीडियो का link description box and I button में है। इसके अलावा और भी अच्छी car से रिलेटेड इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको चैनल की car ज्ञान नाम से प्लेलिस्ट पे मिल जाएंगी। तो चलिए अब मुद्दे पे आते हैं। हम सभी को देश और पूरी दुनिया में कोरोना वायरस की वजह से जो हालात चल रहे हैं वो अच्छी तरह से पता है। ऑफिशियली अभी भी lockdown थर्टी फर्स्ट मई तक है और ये आगे एक्सटेंड होने के काफी ज्यादा चांसेस हैं। सो lockdown में लोगों को घर से बाहर आने के लिए गवर्नमेंट ने मना किया हुआ है और जरूरी काम हो तो आप epass वगैरह लेके ट्रैवल कर सकते हैं, पर रोज की जरूरत का सामान आपको अपने घर के पास से ही लेना है और ज्यादा दूर नहीं जाना है अपनी car, bike या स्कूटी वगैरह लेकर। अभी हमने हाल फिलहाल काफी वीडियोस देखे हैं जिसमें आप देख सकते हैं लोग बिना मतलब के घर से बाहर निकल रहे थे, कोई पैदल, कोई bike से, कोई car से या कोई स्कूटी से। और क्यों भैया? जस्ट फॉर फन। मैं खुद यहाँ रोज़ व्हाट्सएप एंड फेसबुक के ग्रुप्स वगैरह में लोगों के मैसेज देखता हूँ ये पूछते हुए कि क्या पुलिस epass चेक कर रही है, एंड उसमें बहुत से लोगों का रिप्लाई आता है मैंने पास लिया था पर किसी ने चेक नहीं किया, एंड इसी वजह से कुछ लोग बिना epass के भी ट्रैवल कर रहे हैं। अब अगर आप बिना epass के अपने घर से काफ़ी दूर ट्रैवल कर रहे हैं तो ये आपके लिए न सिर्फ लीगली पर फाइनेंशियली भी बहुत खतरनाक हो सकता है। अब आप पूछेंगे भैया वो कैसे? तो वो ऐसे, रिसेंटली एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें बताया गया है कि अगर कोई बिना वैलिड epass के ट्रैवल करता है और उसकी car, bike या स्कूटी का एक्सीडेंट हो जाता है तो गाड़ी का insuranceclaim reject हो सकता है। ऑनलाइन एक फोटो भी सामने आई है जो इस बात को वेरीफाई करती है। यहाँ पे चोलामंडलम insurance company ने car के ओनर को एक रिटर्न नोटिस भेजा है एंड नोटिस है इंश्योरेंस रूल को वायलेट करने का, जो कि मोटर व्हीकल एक्ट के अंदर आता है। यहाँ पे car का एक्सीडेंट 26 अप्रैल 2020 को हुआ था, जो कि lockdown पीरियड के अंदर हुआ है। एंड अब कंपनी ने प्रॉपर डॉक्यूमेंट मांगे हैं car ओनर से, जैसे कि epass या फिर कोई और रिटर्न परमिशन जो प्रूव कर सके कि ओनर लीगली गवर्नमेंट के रूल्स को फॉलो करते हुए अपनी car में ट्रैवल कर रहा था। लेटर में आप क्लियरली देख सकते हैं कि जिस दिन ये लेटर कस्टमर को भेजा गया है उस दिन से, जो कि 25 मई 2020 है, कंपनी ने 7 दिन के अंदर अंदर ये डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं। और कंपनी ने आगे ये भी कहा है कि क्लेम को ओपन नहीं रख सकते और बहुत ज़्यादा टाइम के लिए। आगे ये भी कहा गया है कि इन 7 दिनों के अंदर ये डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड नहीं किए गए तो इस पर्टिकुलर क्लेम को नो क्लेम में डाल के रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आगे कोई एक्सटेंशन भी नहीं दिया जाएगा इन 7 दिनों के बाद। अब ये केस सिर्फ चोलामंडलम के साथ नहीं है, और भी कंपनी सेम रूल्स फॉलो कर सकती हैं और कर भी रही हैं। मैंने फेसबुक में एक पोस्ट देखा था जिसमें एक car ओनर ने बताया था कि उनसे भी insurance company ने पूछा था कि उनके पास epass था कि नहीं एक्सीडेंट के टाइम पर। फिर मैंने उनसे पर्सनली बात करी तो पता लगा कि इंश्योरेंस जीरो डब था एंड टोटल लॉस हुआ था car को, पर इसके बाद भी उन्हें car का आईडी भी नहीं दिया जा रहा था। बस कुछ अमाउंट देके उन्हें बोला जा रहा था कि यही मैक्सिमम अमाउंट कंपनी दे पाएगी। और फिर उन्हें धमकी दी जा रही थी कि अगर कुछ लीगली किया तो उनका क्लेम पूरा रिजेक्ट कर दिया जाएगा, एज lockdown में car का एक्सीडेंट हुआ है। और मैं आपको बता दूं, यहाँ ये कंपनी चोलामंडलम नहीं है, एक दूसरी कंपनी है। तो ये काम अब सारी कंपनी ने शुरू कर दिया है e pass मांगने का। यहाँ ओनर के पास e pass था, फिर भी कंपनी ऐसी धमकियाँ कस्टमर को दे रही है। तो अगर आपके पास e pass नहीं है और car का एक्सीडेंट होता है तो आप समझ ही सकते हैं कि उस केस में क्या होगा। आपकी मोटर इंश्योरेंस पॉलिसी में रूल के अकॉर्डिंग आप क्लियरली एक चीज़ देख सकते हैं कि आपको इंश्योरेंस क्लेम नहीं मिलेगा अगर आपकी car इलीगली यूज़ करी जा रही है। जैसे कि कोई 18 साल से कम उम्र का इंसान car चला रहा हो और एक्सीडेंट हो जाए या फिर किसी इलीगल पर्पज़ के लिए car यूज़ करी जा रही हो, तो इस केस में lockdown में बिना e pass के ड्राइव करना इलीगल एक्टिविटी में आ जाता है एंड यही रीज़न है कि insurance company claim reject कर सकती है। अब इस रूल में अगर आप और ज़्यादा अंदर घुसेंगे तो ऐसा भी हो सकता है कि आपकी car, bike या स्कूटी अगर चोरी हो और वो आपके घर से ना होके किसी और जगह से चोरी हो तो कंपनी पूछ सकती है कि उस जगह गाड़ी कैसे पहुंची। एंड सिमिलरली आपको e pass वगैरह का प्रूफ मांग सकती है एंड प्रूफ ना मिलने पे क्लेम रिजेक्ट भी कर सकती है। सो अभी जब तक lockdown है आप अपनी car, bike को तभी बाहर निकालें जब आपके पास e pass अवेलेबल हो, या तो आप अपने घर के आसपास रोज़ की ज़रूरत का सामान लेने के लिए ही car या bike निकालें। दूर कहीं जाके बिना e pass के car का एक्सीडेंट हो जाता है तो ऐसी सिचुएशन में आपका क्लेम रिजेक्ट होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। और वैसे भी हमारे देश की इंश्योरेंस कंपनीज कस्टमर को हज़ार सवाल जवाब करती हैं, तो ना सिर्फ आपका मोटर इंश्योरेंस, इवन आपके लाइफ इंश्योरेंस के क्लेम में भी प्रॉब्लम आ सकती है अगर आपके पास e pass नहीं हुआ एक्सीडेंट के टाइम पर। फाइनली समझने वाली बात यही है कि जब भी घर से दूर निकलें तो e pass लेके ही निकलें। बस यही एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करनी थी। उम्मीद करता हूँ आपके लिए ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो इस वीडियो को और ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ और शेयर ज़रूर कर दें ताकि ये इंसिडेंट सबको पता लगे और सब थोड़ा ध्यान दे car, bike या किसी भी व्हीकल से बाहर जाते वक्त। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। घंटी का बटन दबाने के साथ साथ ये बोलने से नहीं रुक पा रहा हूँ कि सावधान रहें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और हो सके तो अपने घर पर ही रहें। और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए देखते रहें आपका अपना चैनल। मिलूंगा आपसे जल्दी एक नए वीडियो के साथ। Till that time, this is me signing off.